तो भैया 100-100 जूते खाएं तमाशा घुसकर देखन जाए। ये हाल इस वक्त पाकिस्तान का है, जिसकी इंटरनेशनल बेइज्जती हुई है। उसके बावजूद पाकिस्तानी जनता दुबई में लगातार पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाती है। जी हां, आज हमारी यह रिपोर्ट आप सभी को देखनी चाहिए जिन्हों को लगता है कि दुबई जैसा देश पाकिस्तान को भाव देता है, जिनको ऐसा लगता है कि दुबई भारत से ज्यादा पाकिस्तान को मानता है। आज ऐसे लोगों को हमारी यह खबर जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि दुबई में बुर्ज खलीफा से पाकिस्तान की ऐसी बेइज्जती आपने शायद ही कभी देखी हो गई। दुबई में बुर्ज खलीफा, जिसे दुनिया की सबसे ऊंची इमारत होने का तमगा हासिल है, यहां पर 2716.5 फीट की ऊंचाई से पाकिस्तान की बेइज्जती हुई है। यहाँ 14 अगस्त को पाकिस्तान अपनी आजादी का जश्न मना रहा है। इस जश्न के मौके पर बुर्ज खलीफा की तरफ से बिल्डिंग पर पाकिस्तान का झंडा लगाने से साफ इनकार कर दिया गया है। इस पूरी घटना का जो वीडियो सामने आया है, उसके बाद लोग पाकिस्तान के नाम पर तरह तरह के जोक मार रहे हैं, मीम्स बना रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि सैकड़ों पाकिस्तानियों की मौजूदगी में यह सब कुछ हुआ है और इस बात से खुद पाकिस्तानी भी काफी नाराज दिखाई दे रहे थे। सबसे पहले पाकिस्तान की भारी बेइज्जती का यह वीडियो देख लीजिए। दुबई से इस घटना का जो वीडियो ट्विटर पर हमने आपको दिखाया, उसमें साफ नजर आ रहा है कि वहां रहने वाले सैकड़ों पाकिस्तानी इमारत के आसपास एक आस लिए बैठे हैं कि हमारे मुल्क का झंडा बुर्ज खलीफा पर दिखेगा, दुनिया के सबसे बड़ी इमारत पर दिखेगा। कहीं ना कहीं यह भी सीख उनको भारत से ही मिली। हाल ही में प्रधानमंत्री modi दुबई गए थे और दुबई में उन्होंने कैसे भारत का झंडा बुर्ज खलीफा पर दिखाया था, यह आप सभी ने देखा। खुद बुर्ज खलीफा ने भारत का झंडा कई बार ऐसे मौकों पर बुर्ज खलीफा पर ध्वजारोहित किया है या दिखाया है। मगर इस बीच पाकिस्तान भी यही उम्मीद लेकर पहुंची थी कि शायद बुर्ज खलीफा उनके भी देश का झंडा अपने इमारत पे दिखाएगा। ये सभी लोग मुल्क की आजादी का जश्न मनाने के लिए आधी रात को ही बुर्ज खलीफा पहुंच गए थे। ये सभी पाकिस्तानी का झंडा नहीं लगाए जाने से फिर निराश हो गए और गुस्से में बाहर निकल गए। वीडियो में आप भी देख सकते हैं कि आधी रात को भी सैकड़ों पाकिस्तानी बुर्ज खलीफा के पास अपने देश का झंडा लगने का इंतजार कर रहे थे। वो इस उम्मीद में नजर आ रहे थे कि यह बिल्डिंग उनके राष्ट्रीय ध्वज के रंगों से रोशन होगी। ऐसे में यही औकात है उनकी। जी हाँ, इस पूरी घटना का एक महिला ने अपने मोबाइल पर वीडियो बनाया है। इस महिला को यह कहते हुए सुना जा सकता है कि समय अभी 12:01 हो गया है, मगर दुबई वालों ने कहा है कि पाकिस्तान के झंडे की फोटो बुर्ज खलीफा पर नहीं लगाई जाएगी। यही है हमारी औकात। पाकिस्तान की आवाम नारेबाजी कर रही है, मगर पाकिस्तानी झंडे को बुर्ज खलीफा पर नहीं लगाया गया। महिला आखिर में कहती है कि पाकिस्तानियों के साथ प्रैंक हो गया। जिस तरह का व्यवहार उनके देश की सरकार कर रही है वो इसी सलूक के लायक है। ऐसे में उस दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद के भी नारे लगे। जी हां, हर कोई यह देखकर हैरान रह गया कि रात के 12:01 बाद भी दुनिया की सबसे ऊंची इमारत पर कुछ नहीं किया गया। इसके बाद निराश पाकिस्तानियों ने अपने देश और मातृभूमि के प्रति अपना समर्थन दिखाते हुए पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए। वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि घटना की वजह से पाकिस्तानी खासा निराश है और उन्होंने इस दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। तो जैसा हमने आपको शुरुआत में ही कहा कि 100-100 जूता खाए तमाशा घुस के देखन जाए। पाकिस्तान का यह हाल आपको हमने आपको सामने रखा, आपको वीडियो भी दिखाई। अब इस पूरे मामले पर अपनी राय, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर रखिएगा। A news today से विश्वेश तिवारी की रिपोर्ट।